मैं अलका ठाकुर हूँ और आप सभी का अलका medical classes में स्वागत है तो आज हम क्या बात करेंगे आज हम बात करने वाले हैं अननास के बारे में यह होता क्या है यह सबको पता है फल होता है जिसको खाना होता है लेकिन यहां पर दिक्कत क्या होती है कि आप इसको साल में बहुत क कि अब आप नहीं भी खाते हैं बहुत से लोग ऐसे होते जो कि नहीं खाते हैं किसी कि यह नहीं पसंद क्यूंकि इसमें मेहनत जादा होती है और इसको अच्छे से काटना और छिलना पड़ता है तो फिर दिक्कत होती है अब होता क्या है यह आपके बौड़ी के लिए बह जादा होता है उसकी जो एसिडिटी होती है वो जादा होती है जब आप उसको खाली पेट खाते हैं जैसे की अनानास हो गया या फिर जैसे की संत्रा हो गया मौसमी हो गया वो सारी चीजे की वज़र से चीजों की वज़र से क्या हो जाता है आपको जब खाली पेट में धे ये नहीं तो आपको को हमें नहीं लगता है या तो आपको जो औरक रहे हैं वो सभी से पच DAY रही है सिंपल सी बात है पच क्यों नहीं रहाई कियोंकि आपके बॉड़ी में कुछ तरह से आपको करना है अब अब जब आप इसको लेते हैं पाइनेपल हो गया औरेंज हो गया इन सारे में क्या होता है vitamin C होता, जो आपके body के लिए अच्छा है, आपके skin के लिए अच्छा है, अगर किसी को arthritis की समस्या होती है, मतलब जोडों में दर्द, घुटनों में दर्द, तो भी pineapple खाने की वज़े से आपके body में वो चीज़े कम हो जाएंगी, कैसे, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें है anti-inflammatory मतलब अगर आपके body में कहीं भी सूजन है, उस सूजन को कम कौन करता है, उस सूजन को कम करने की शमता रखता है, ये आपका pineapple, ठीक है, इतना समझ में आ गया, अब देखिए, बहुत से लोगों को क्या दिक्कत है, कि उनके face पे एकने हो जाती है, face पे दाने होते हैं, कम उ क्यों होता है, देखिए, बहुत से लोग ऐसे होते हैं, बहुत से लड़कियां ऐसी होती है, जो की make-up को use करती है, उसमें foundation आता है, आपकी आखों पे लगाने वाली शायद आई-shadow आती है, आई-liner आता है, तो वो सारे चीजों में, जो हम nail polish लगाते हैं, उसमें क्या होत नहीं है, कि उन चीजों पे वो पूरी तरह से लगाम लगा सके, या फिर उन चीजों का अच्छे से वो मुल्यांकन करे, market में कोई भी product ऐसे ही launch हो जाता है, चाहे उसमें बहुत से chemicals हो, जो आपकी body को harm पहुँचाते हैं, बहुत खतरनाक होते हैं, जो आपकी body में cancer को body में जाकर के आपके body को बहुत जादा नुकसान पहुचाती है, nail polish आप बड़े मजे से लगा रहे हैं, आप nail polish लगाते हो, उसी हाथ से आप फिर खाना खाते हैं, तो nail polish या फिर जो hair style बनते हैं, saloon में, तो बहुत से hair style बना करके last में hair spray यूज़ किया जाता है, अब होता क है कि nail polish सुखे ना वो hair spray bottle में वैसे ही रहे, सुखे ना उसके लिए उसमें chemical यूज़ किया जाता है, इसको हम बोलते है, इसकी वज़े से आपके body में cancer तक हो सकता है, ये बहुत जादा खतरनाक चीज़ है, और आपके body में जा करके आपके DNA तक को चेंज कर देते हैं, आपक समझे कि आपका body safe है, आपके body में allergy भी हो सकती है, आपके skin में यहाँ पे cuticles के पास, जो नाकुन के असपास होते हैं, उनकों क्या बोलते हैं, cuticles बोलते हैं, तो nails के anatomy और physiology में आपको बताऊंगी, तो जो nails के असपास होता है, उसको जब आप खाते हैं, तो ये इसके अंदर से अगर आपको चोट लग जाए, bleeding हो जा यहाँ पे, तो वो जो chemical है, वो आपके body के अंदर भी जा सकता है, और वहाँ पे skin irritation हो सकती है, आपको infection हो सकता है, वहाँ के area के जो cells होते हैं, वो फिडेड हो सकते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है, कि ये जो body है, आपका वो कुछ भी है, आप अगर body के अंदर कुछ भी डालेंगे, तो कुछ भी होगा, आपके body के अंदर problems तो होंगी ही, सबसे important बात ये है, कि जो भी हमारी government है, उसको थोड़ा सा इन सभी rules regulation पर ध्यान देना चाहिए, rules बने हुए है, लेकि उनको follow उतनी सही तरीके से नहीं किये जा रह है, किस तरीके से होड़े, instant change नहीं होता है, body में कुछ समय के लिए वो रहता है, वो chemical जैसे के lipstick हो गया, अब बहुत सी मैलाई क्या करती है, lipstick को लगाती है, लगा करके सो रही है, लगा करके कुछ भी खाती है, तो जब liquid आपके body के अंदर जाता है, आपका saliva यहाँ पे, लिखने वाली थी, synthetic चीज़े होती है, synthetic, synthetic iron sulfide होता है, अब बताने का reason क्या है, मैं आपको बता रही हूँ, sorry, iron sulfide नहीं, iron oxide, synthetic iron oxide होता है, ठीक है, reason क्या मैं आपको बताती हूँ, जो एकने होता है, जो कम उम्र में ही आपके skin है, वो बहुत dull सा दिखने लगता है, तो क्यों अंदर जाता है, तो एक time आपके body के अंदर गया, दो time गया, अब आप क्या कर रहे हो, आप daily basis पे आप lipstick को use करते है, ठीक है, ये चीज़े हो गई, अब body के अंदर धीरे धीरे जाकर के heavy metals जमा होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, heavy metals, क्योंकि iron क्या है, iron metal है, जब heavy metal जब आन औरी है, वो समय के साथ होती है, जब भी आप सोचते हो कि आप बहुत अच्छे दिखरे हो, आप makeup करते हैं, आप जवान है, आपको नहीं समझ में आता है, लेकिन जैसे ही आप 25 या फिर जैसे ही आप 30 क्रॉस करते हैं, आपका इसकी नचानक से 2-3 साल में बहुत जादा डल हो जाता है, फिर से आपको उसी makeup products को यूज करने की आवशकता होती है, इसे फायदा किसको होता है, company को फायदा होता है, आपको फायदा नहीं हो रहा है, गौर्मेंट को इस पर एकदम strict rule and regulation लगाना चाहिए, रूल और regulation बना हुआ है, लेकिन उनको follow नहीं किया जा रहा है, 2009 के बाद से बहुत सारे जो rule and regulation है, जो भी act है, वो change हुए है, लेकिन तभी एक आकड़े की अनुसार, 73,000 से अधिक product ऐसे है, जिसमें बहुत ही खतरनाक chemical पाये गए हैं, और वो अभी market में बड़े बड़े brand बिक रहे हैं, तो ये आपको सोचना है कि आपकी body है, ऐसे ही ए पैराबेन से cancer हो जाता है, आपको पता है न, तो पैराबेन एक और टाइप का होता है, इसमें होता है आपका methyl पैराबेन, ठीक है, तो जो मिथाइल पैराबेन है, वो क्यों यूज किया जाता है, आपके कोई भी cream में, कोई भी foundation में, ताकि वो anti-fungus उसको बना सके, ताकि उस product में fungus आ करके उसको फिर खडाब न कर सके, तो anti-fungus बनाने के चकर में, ऐसे तो अगर दिखा जाए, तो पैराबेन आपको directly कोई भी harm नहीं पहुँचाता है, लेकिन जब ही भी आप कोई ऐसे product को यूज करते हैं, जिसमें methyl पैराबेन हो, और आपने उसको face पे लगाय तो बिल्कुल सही है, जब तक आप अपने room में हो तब तक, जैसे ही आप जाओगे धूप में, तो धूप से UV rays से फिर वो react करने लगता है, क्योंकि उसमें क्या है, उसमें है methyl पैराबेन, जैसे ही वो react करता है, वैसे ही आपको skin cancer तक होने की संभावना होती है, और ये फिर reaction होने लगता है, इसलिए आपका चेहरा dull दिखने लगता है, समय से पहले, आपके आखों की नीचे फिर काले काले dark circles आने लगते हैं, आखों के आसपास के skin बहुत जादा बेजान हो जाती है, क्योंकि हम देखते हैं, अकसर ना, कि जो make-up artist होते हैं, वो products को आखों के आसप करता है कि fashion के चकर में आप ऐसा कर रहे हैं, लेकिन आप याद रखे कि अगर आप कोई भी चीज़ का इस्वाल करते हैं, उसके पीछे के सारे ingredients को आप अच्छे से पढ़ा करें, और अभी तो ये भी हो रहा है कि जो भी lip balm आप यूज करते हैं, उसके पीछे या फिर उसके कोई भी packet पे सही से पूरा ingredients दिया ही नहीं रहता है, मतलब क्या कि customer को बेवकूफ बनाया जा रहा है, customer को पूरी जानकारी उस product के विशय में नहीं दी जा रही है, और ये rule होना चाहिए कि उनको पूरी जानकारी लेने का हक है, क्योंकि हम उतना पैसा उनको पे करते हैं, आ आप सोचो, आप दिमाग लगाओ, और आप अपने body का खयाल लखो, इसलिए मैंने आपको बताया कि जो भी skin पे reactions होते हैं, फिर जो भी एकने हो जाती है, skin damage हो जाती है, तो pineapple की वज़र से वो damage कम हो सकता है, अगर आप कोई भी चीज का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो फिर आप pineapple अगर खाते, तो आपकी skin ऐसे ही अच्छी रहेगी, ठीक है, अब आपको समझ में आ गया, weight loss करने में ये मदद करता है pineapple क्यूंकि इसमें fat कम होता है, और साथ में calories भी कम होती है, आपको समझ में आ गया, calories भी कम होती है, तो आपका weight loss में भी ये मदद करेगा, ठाना body में नहीं लगता है, उसके लिए भी ये मदद करता है, सबसे अच्छी बात क्या है हमारे लिए, अभी अगर आपको समझ में आता है चीजे और नहीं भी आती है, सबसे अच्छी बात ये है कि आपके पास अभी भी समय है, आप इसको सीख सकते हैं, और सबसे बुरी बात य जिस छेत्र से जुरे हुए है उस छेत्र के कारण आपको क्या मिलेगी बाद में बाद में आपको respect मिलेगा अगर आप सही से लोगों की सहायता करोगे तो यह satisfaction होता है कि हम लोगों की help कर पाएं अब यहां पर देखिए बहुत से लोगों को अनपच होने की समस्या होती है कॉंस्टीपेशन हो जाता है तो पाइनेपल उसमें भी मदद करता है क्योंकि इसमें अच्छी नपर अमाउंट में fire होता है मैं आपको हमेशा बताया है हर लेक्चे वbt होता है तो वह आपके बॉड़ी के लिए बहुत अच्छा होता है अनपच क्यूं होता है और अप one पर जिनको यहां नब्लसर उसके resistance में उसको अकाम करने लगेगा मतलब कि आपका body उसको accept कर चुका है जब आपका body उसको accept कर चुका है इसका मतलब है कि जब आप उतनी dose next time लेंगे तो आपका body कुछ काम नहीं करेगा आपको extra dose बरहा करके लेना होगा इससे आपके gastric muscles होते हैं gastric muscles हम किसको बोलते हैं पेट के अंदर की जो भी muscles होती हैं उसको बोलते हैं तो gastric muscles फिर irritate होने लगता है इतना समझ में आ गया चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं मैंने आपको बता दिया कि जब भी किसी को cholesterol की समस्या होती है body में cholesterol level high हो जाता है तो सीधा सीधी affect क काम करने की वज़र से आपको फिर सीने में तकलीफ होने लगती है body में अगर खून सही से circulate नहीं होता है तो उस time में आपके दिल को सही से blood नहीं मिलेगा तो आपको stroke हो सकता है जिसमें आपके heart के जो muscles होते हैं वो फिर dead हो जाते हैं तो इस time में फिर heart attack आ जाता है जिसको ह हो गया है ठीक है cardiac मतलब आपका heart cardiac arrest ठीक है चलिए अब pineapple आपको इसमें भी मदद करेगा cholesterol level को वो कम करने की शमता रखता है और BP को भी कम करने की शमता रखता है इसमें vitamin C पाया जाता है vitamin A पाया जाता है साथ में bromelene पाया जाता है जैसा कि मैंने आपको बताया साथ में इसम phosphate पाजाता है magnesium पाजाता है iron पाजाता है तो सारी चीज आपकी body के लिए अच्छी है और अच्छी अगर कोई भी चीज होती है तो आप उसका इस्तमाल करें भरपूर लाब उठाए क्यूं मैंने सही बोला ना अब देखिए आपके आँखों की रोश्णी के लिए भी बहु प्रोटेक्ट करना चाहिए लेकिन वैसे sunscreen वैसे आप कोई भी product इस्तमाल करें जिसमें कोई भी chemical ना हो या फिर जो धूप में जाकर करके react ना करते हो एक और chemical होता है जो बहुत ज़ादा यूज हो रहा है जब यह मौदूद होता है तो यह आपके skin को खराब करना शुरू कर देती है जिसकी वज़से आपका skin बहुत जादा डल होता है समय से पहले आपके skin पर wrinkles आने लगते हैं आप उतने जवान नहीं दिखते हो लेकिन अगर आप pineapple खाते हैं तो आपकी body में यह फाइदा करेग और आपकी skin भी बहुत अच्छी होगी आपके आँखों की रושनी भी बहूत अच्छी हो जाती है आँखों की रोशनी के लिए बहूत अच्छा है क्योंकि इसने vitamin A अच्छी amount में अच्छी इमांट में पाया जाता है अब आपको समझ में आगया कि क्यूं बहुत जादा अगर अफ्यक्त होती है आपकी body इसे जो भी आप लगाते हो कि बाँडी को का बाँडीका बाहर का कर अग apoyo का दोनों अलग-अलग है जब धिन बनती है तो बनती है अहीं बनाया जाता है लेकिन जब भाँडी को आपके बाँडी के पोर्षन ऐड़ द्यान강 मेरा कitude लंके ही बनता है तो एगर्ण के अंदर कोई भी चीज बाहर वाली जाती है जैसे केwoman हो गया वह बाहर लगती है अंहीं और अगर गई तो फिर दिक्कत हो जाता है अगर अगर आप जो भी चीज अपने स्किन पे लगाते हो लगबग साथ प्रतीशत आपका जो स्किन है उसको एब्जॉब कर लेता है तो अगर आप फाउंडेशन भी बहुत लंबे टाइम तक लगाते हो जो लड़कियां लगाती है ने बहुत जादा फेस पे तो फेस तो आपका हैं तो ऐसे प्रोड़क्ट का इस्तमाल करें जो की या तो नैच्रल बेस्ट हो और या उसमें जो केमिकल्स हो वो आपके बॉड़ी को कोई भी हाम ना पहुंचाए पीछे में लिखा हुआ सारा चीज आप पहले पढ़ें उसके बाद कोई भी प्रोड़क्ट आप खड़ी चीजें ही बहुत जादा अच्छा है उससे ही आप बहुत यंग दिखेंगे उससे ही आपका चेहरा इतना चमकेगा लोग पूछेंगे कौन से क्रीम लगाई हो है ना तो मैं समझती हूं कि आज आपको समझा दिया मैंने नोट्स आपको टेलिग्राम पर मिलते हैं और कोई कि भी डाउट हो आप पूछ सकते हो पहले वाले कॉमेंट में उसका लिंक होता है डिस्क्रिप्शन में सारी चीजें दी गई है आप जा करके वहां से देख सकते हैं थैंक्यू सो मच